हेलो एवरीवन, हमारे YouTube channel garden artist Tarun में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे सर्दी की सबसे खूबसूरत और सबसे ज़्यादा popular फूल की, जिसका नाम है Chrysanthemum. Chrysanthemum जिसे कहीं कहीं sevanti कहा जाता है और guldaudi इसे Hindi में कहा जाता है। किसी किसी प्रांत में इसे Chandramallika और Chandra Phool भी कहा जाता है। तो आइए हम इसके लिए सॉइल मीडिया बनाते हैं। मैंने इसमें दो भाग मिट्टी ली है, एक भाग इसमें कोकोपीट है और एक भाग इसमें खाद यानी ये गोबर की खाद मिलाई है। इस बात का विशेष ध्यान दें कि जब आप नए plant लगाएं तो इसमें गोबर की खाद कम ही रखें, क्योंकि ये खाद बहुत ही ज़्यादा तेज़ प्रभाव डालती है और हमारे जो छोटे-छोटे plant होते हैं उन्हें ये बहुत ही जल्दी ख़राब कर देती है। इन सभी को अच्छी तरह से मिला लें और हाँ, इस बात का विशेष ध्यान दें कि जो पत्थर वगैरह हैं उनको आप हटा दें और जो मिट्टी के बड़े-बड़े टुकड़े हैं उन्हें आप तोड़कर छोटे-छोटे कर लें। और अब बारी आती है कटिंग की। जी हाँ, जितने भी guldaudi plant है उनमें से आप बड़े-बड़े कटिंग ले लें और उसके नीचे के जो पत्तियां हैं उनको आप हटा दें, ताकि जब हम कटिंग लगाएं तो उन पत्तियों की वजह से कटिंग ख़राब ना हो। ये पत्तियां हटाना ज़रूरी इसलिए होता है क्योंकि अगर ये पत्तियां हम नहीं हटाएंगे तो ये नीचे सड़ जाती हैं और उसकी वजह से हमारी कटिंग भी ख़राब हो जाती है। जिस तरह की कटिंग मैंने ली है ये कटिंग मिलीबग लगी हुई है, यानी इसमें ऊपर तरफ कटिंग के जो ऊपरी हिस्सा है वहाँ पर मिलीबग लगी हुई है। अगर आपके पास भी इसी तरह की कटिंग है तो आप उस हिस्से को थोड़ा सा तोड़कर फेंक दें। तो हमें मिल चुकी है ढेर सारी कटिंग। अब इस कटिंग को आप कुछ गमलों में लगा दीजिए, कुछ इस तरह। guldaudi की कटिंग वैसे ही लग जाती है, इसमें कोई भी किसी भी प्रकार का केमिकल लगाने की ज़रूरत नहीं होती। आप इसे नॉर्मल मिट्टी में इस तरह से लगा सकते हैं। इसे एलोवेरा जेल में भी ना लगाएं, ना हल्दी में लपेटें और ना ही फंगिसाइड में लपेटें। आप डायरेक्ट इन्हें इसी तरह से लगा सकते हैं। बस इस बात का ध्यान दें कि नीचे तरफ इसमें पत्ते लगे ना हो। इस तरह जो भी गमले खाली हैं उनमें हमने एक एक दो कटिंग लगा दी हैं और आप देखेंगे कि लगभग सात से बारह दिन के अंदर इनकी कटिंग पूरी तरह से तैयार हो चुकी होगी। और हाँ, बाकी जितनी जगह भी आपने Chrysanthemum लगा के रखा है पहले से, उस सब जगह की Chrysanthemum की कटिंग कर दें कुछ इस तरह, ताकि उसमें नई नई कोपल आए और नई नई उसमें कलियां बनना शुरू हो जाए। इस बात का विशेष ध्यान दें कि जितना ज़्यादा सर्दी का मौसम रहेगा यानी ठंडी का मौसम रहेगा उतने दिन इसमें flowering होती रहती है, इसलिए आप पिंचिंग भी करें और उसके बाद इसके फूलों को देखें कितनी अच्छी तरह से फ्लावरिंग होगी इसमें। ये बहुत छोटे पॉट में भी लग जाती है, ये छः इंच के पॉट है और इसमें मैंने जो हमने पहले कटिंग तैयार की थी गमलों में लगा के, उन कटिंग को निकाल कर इनमें लगा देंगे। सॉइल मीडिया वही रहेगी जो हमने कटिंग के लिए तैयार की थी, यानी दो भाग मिट्टी, एक भाग कोकोपीट और एक भाग खाद। खाद का विशेष ध्यान दें, बहुत ही कम होना चाहिए, खाद ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारी कटिंग ख़राब हो जाती है। जैसे इसमें कलियाँ आए आप दोबारा डाल सकते हैं। ये हमारी पूरी कटिंग तैयार है जो मैंने निकाल कर ले आई हूँ। अभी हम और कटिंग निकाल कर लाएंगे। और जितने भी ये पॉट हैं, लगभग ये दस पॉट हैं और सभी पॉट में हमने इन्हें लगा दिया। आप सूखी मिट्टी में लगाइए, कटिंग बहुत अच्छे से ग्रो होगी और उसके बाद इसमें पानी डालिए। अगर आप गीली मिट्टी में से लगाएंगे तो ये बहुत ही जल्दी नहीं लग पाती। Chrysanthemum के लिए आप जो भी मिट्टी तैयार करें, इस बात का विशेष ध्यान दें कि मिट्टी ज़्यादा चिपकने वाली ना हो, ज़्यादा चिकनी मिट्टी ना हो, भुरभुरी सी मिट्टी हो, क्योंकि इसमें ना sevanti यानी guldaudi के plant बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं। हमारी जितनी कटिंग थी सभी कटिंग बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो हो गई हैं और ये हमने इसमें लगा दी है। ये सब काम आप नवंबर मंथ के पहले पहले ही कर लें। अभी नवंबर मंथ के पंद्रह दिन बाकी हैं, आप तब तक इन्हें अच्छे से तैयार कर लें। पूरे कंटेनर में पानी डाल दीजिए, जितने भी छोटे छोटे पॉट हैं उनमें पानी अच्छे से डालना है ताकि इसकी मिट्टी नीचे तक अच्छी तरह से गीली हो जाए। और हाँ, इस बात का विशेष ध्यान दें कि अब इन्हें उठा के पूरी तरह से छाया वाली जगह में रख देना है। अगर आप इन्हें धूप में रखेंगे तो हमारी कटिंग ख़राब होने के चांस ज़्यादा होंगे। इन्हें कम से कम 24 घंटे के लिए पूरी तरह से छाया वाली जगह में रख दें। छाया में इसलिए रखा जाता है क्योंकि दोपहर में धूप पड़ती है और रात के समय इनमें ओस वाला पानी गिरता है, जिसकी वजह से पेड़ की जड़ें खराब हो जाती हैं। ये हालांकि पहले की वीडियो है, आप देख सकते हैं कि इनमें कलियां बन चुकी हैं। ये लगभग सात से आठ दिन बाद की वीडियो है और ये अभी पंद्रह तारीख की वीडियो है। इसमें बहुत अच्छी तरह से कलियां बन चुकी हैं और अब पूरी सर्दी भर यानी पूरी विंटर की सीजन इसमें ढेर सारे फूल आएंगे। जब कलियां कुछ इस तरह बनने लगे तभी इनमें खाद का प्रयोग करें। आप इसमें गोबर की खाद भी डाल सकते हैं, आप इन्हें इसमें कोई केमिकल वाली खाद भी डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें चावल का पानी या फिर केले का फर्टिलाइज़र बनाकर भी डाल सकते हैं। ये सब आपके घरेलू फर्टिलाइज़र हैं जिन्हें आप आसानी से घर पर बना सकते हैं और अपने इन सुंदर सुंदर पेड़ पौधों में डाल सकते हैं। खास बात ये है ध्यान रखने वाली कि जब आप रिपोर्ट करें तब किसी भी प्रकार का यूरिया और गोबर की खाद का प्रयोग एक्स्ट्रा ना करें, जितना मिट्टी में मिलाना सिर्फ उतना ही मिलाएं। दूसरा, जब आप कटिंग लगाएं तब भी खाद का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। एक अच्छी सफल कटिंग के लिए आपको इन बातों का ज़रूर ध्यान रखना पड़ेगा। अगली बार फिर किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.